Subscribe कीजिए as simple as A B C D को and press the bell icon button for latest video. चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर समय गवाए। इस वीडियो के अंदर हम बीस वर्ड्स पढ़ेंगे with logy. Logy एक Root word है, जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया है। इससे पहले मेरी चार वीडियो आ चुकी हैं, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उनको भी देख लीजिए। logy एक Root word है, जैसे कि मैंने आपको बताया एल ओ जी वाई। अगर किसी भी शब्द के पीछे ये logy वर्ड लिखा हुआ आ जाए तो इसका मतलब है किसी न किसी स्टडी से संबंधित है। तो ये स्टडी से संबंधित है, इसलिए ही मैंने इस पर काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ, क्योंकि ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आते हैं, दो तीन पूछे जाते हैं। तो अगर आप ये वीडियो देखते हो तो आपको इस वीडियो में जितने ही वर्ड दिए गए हैं इसमें आपको ये आपको हेल्प करेंगे आपके एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
The first word of this video, the study of animals disease is called zoopathology. जो एनिमल की जो डिसीज होती है उसकी जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं जूपैथोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of places name is called toponymy. जो जो प्लेसेस की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं toponymy. I hope you understood and let's move on our next word. The study of pronunciation is called orthoepy. जो प्रोनाउंसिएशन की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं orthoepy. I hope you understood and let's move on our next word. The study of miracles is called thaumatology. जो चमत्कार होते हैं, जो जो चमत्कार की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं thaumatology. I hope you understood and let's move on our next word. The study of victims is called victimology. Victimology मतलब जो विक्टिम्स की जो पढ़ाई की जाती है उसको बोलते हैं विक्टिमोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of flags is called vexillology. जो हमारे जो झंडे होते हैं, जो फ्लैग्स होते हैं, उसकी जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं वैक्सिलोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of tides is called tidology. कहने का मतलब यह है कि जो समुद्र के अंदर बड़ी बड़ी लहरें उठती हैं उसकी जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं tidology. I hope you understood and let's move on our next word.
The study of martyrs is called martyrology. कहने का मतलब यह है कि जो शहीदों की जो स्टडी की जाती है उसकी स्टडी को बोलते हैं martyrology. I hope you understood and let's move on our next word. The study of illusions is called pseudoptics. Pseudoptics means जो भ्रम और जो शक की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं सीडोप्टिक्स। और यहाँ पे पी साइलेंट है। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of leprosy is called leprology. कहने का मतलब यह है कि जो कुष्ठ रोग जो हो जाता है, कोढ़ जो होता है, जो उसकी जो स्टडी की जाती है। चलिए एक फोटो के माध्यम से आपको समझाता हूँ कोढ़ होता क्या है। चलिए पहले इस फोटो को देखिए। जिस व्यक्ति को यह रोग लग जाता है उसकी स्टडी को बोलते हैं leprology. I hope you understood and let's move on our next word. The study of books is called bibliology. Bibliology मतलब जो बुकों की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं बिब्लियोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of dogs is called cynology. Cynology मतलब जो कुत्तों की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं सिनोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of nucleus is called karyology. जो नाभि की जो स्टडी की जाती है उसकी स्टडी को बोलते हैं karyology. I hope you understood and let's move on our next word. The study of wines is called oenology. जो दारू और जो शराब की जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं, उसकी स्टडी को बोलते हैं इनोलॉजी। और यहाँ पे एक बात का ध्यान रखें, ओ साइलेंट है यहाँ पे, इनोलॉजी पढ़ेंगे इसको, oenology. Okay, and let's move on our next word. The study of ancient lakes is called palaeolimnology. Palaeolimnology मतलब जो पुरानी जो झीलें होती थी उनकी जो स्टडी की जाती है उसकी स्टडी को बोलते हैं पैलियोलिम्नोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of animals behaviour is called ethology. जो एनिमल्स का जो बिहेवियर है, जो बर्ताव है, जो ऐसे वो बर्ताव करते हैं, उसकी स्टडी को बोलते हैं इथोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of rivers is called potamology. जो रिवर्स की जो स्टडी की जाती है, जो नदियों की जो स्टडी की जाती है उसकी स्टडी को बोलते हैं पोटोमोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर। The study of ghost is called spectrology. Spectrology मतलब जो भूतों और जो स्पिरिट होती हैं, जो आत्मा पात्मा, जो उसकी जो स्टडी की जाती है उसको बोलते हैं स्पेक्ट्रोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर।
The study of horses is called hippology. जो हो जो घोड़े होते हैं, जो घोड़ों की जो स्टडी की जाती है उसकी स्टडी को बोलते हैं हिपोलॉजी। और चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की ओर।
The study of proverbs is called paremiology. जो प्रोवर्ब्स की जो स्टडी की जाती है, प्रोवर्ब्स का मतलब होता है कहावत, जो कहावत की जो स्टडी की जाती है उसकी स्टडी को बोलते हैं paremiology. If you have any confusion about these words, so please write in comment box, I will make you understand again. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसको एक लाइक और एक शेयर कर दीजिए। और अगले वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी कुछ न्यू वर्ड्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।